वारेंट भूपे ने कहा था एक बार, कि दो नोट सेव वाट इस लेफट आफ्टर सेविंग, बट स्पेंट वाट इस लेफट आफ्टर सेविंग अगर भूपाल में पेसे बचाने है तो ये वीडियो को पूरा देख लेना कसम उड़ान चलेगे हमें सूर्मा भूपाल ये से नहीं बोल से नमस्कार आदा, मैं हो जुनल आपके साथ और आप देख रहे हैं आपका अपना इंडियन मनी का यूट्यूब चैनल वैसे भूपाल में यदि आपको पैसे बचाना है, वैसे पैसे तो आपको किसी भी सिटी में रहे हैं बचाना ही चाहिए हम फ्रीडम पर कहते हैं कि money saved is equal to money earned तो आज भूपाल से शुरुआत करते हैं और को जेनरिक टिप्स बताऊँगा आपको कैसे आप कम सैलरी में गुजारा कर सकते हैं या फिर आप कम सैलरी होने के बावजूद भी सेविंग्स कर सकते हैं भूपाल से शुरुआत करते हैं भूपाल के अगर बात करें तो यह मध्यप्रदेश की राजधानी है नवाबो का शहर है इसे हम अगर मध्यप्रदेश का उधैपूर कहता हूं मैं तो अधिकतर क्योंकि यहां पर वह सरी लेक्स हैं जीले हैं और भूपाल में पता है दोस से उड़ते हैं आराम से दफ्तर जाते हैं और आराम आराम वाला काम है और थोड़ा सा शांत सुभाव वाली है सिटी अगर आपको बहुत ज़्यादा सुकून चाहिए आपको नदियां नहरे और जील देखनी है थोड़ा सा लेड़ बाक रहना है शांत जगे चाहिए उड़ा की शान है चलिए अब बात करते हैं कुछ बचत के बारे में कि आप कैसे अगर भौपाल में रहते हैं तो वहां पर बचत कर सकते हैं सबसे पहले भौपाल जो हमारा यह मिशन आया था जो कि फ्लैक्शिप स्मार्ट सिटी मिशन की अगर बात करूँ तो भौपाल 20 रहा है साथ ही साथ भोपाल की बात करें थोड़ी एक तो मालवा रीजन है हमारा हिंदी वहाँ पर चलती है और बड़ी मीठी जबान वारी लोग वहाँ पर पाई जाते हैं अब बचत की बात करें तो नंबर वान पर हम बात करेंगे सब्चपले ट्रांस्पोटेशन आपको किसी भी शहर में अगर कहीं भी जाना है अगर मुंबई डेली से कंपारिजन करूंगा तो ऑफिस से लेकर के घर का डिस्टेंस ही दो दो तीन तीन घंटे का होता लेकिन जपते जपकते ही दस-पंद्राइबीस मिनिंटों में अराम से कहीं भी अपने आफिस में जाना आना कर सकते हैं अगर आपको यह है कि नोडल पॉइंट तक कौन चलेगा अगर आप मेरी जैसे थोड़ा सुस्टीक हो रहे हैं तो कोई बात नहीं उसका भी उपाए मेरे पा कहीं से कहीं पहुंचा देगा वैसे एक चीज़े भी चलती है वहाँ जाना अभी गंच किता लो गया सो रुप है नहीं हम तो पचास देंगे तो सतर मान जाओ ऐसे आप पैसे बचा सकते हैं यह एक ट्रिक होती है अगर आप जितना जादा किसी भी सेटी में रहें अगर आ देखी अगर मुंबई डेली से कंपेर करूंगा तो मुंबई में अमुमन लोग रहते हैं फ्लैट सिस्टम में भुपाल में चुकि एक चोटी सिटी है वहाँ पे बहुत चोटी भी नहीं है लेकिन कैपिटल अमधिव देश का आपको वहाँ घर भी मिल जाएंगे जी हाँ पे फ्लैट में ही 25-30,000 रुपर महिना हमें देना पड़ता है मुंबई वगयरा में वैसे ही अगर आप 15,000 भी देंगे या 10,000 रुपर भी देंगे तो यहां पर आपको घर मिल जाएगा जहां पर आराम से 3 बेस के 4 बेस के कांसेप में आप 10-15,000 के रेंट में रह सकते हैं आप काम के सिलसले में भोपाल गए हैं और यदि आप अपनी फैमिली से दूर रहते हैं आप अकेले रहने वाले हैं भोपाल में तो आई वुड रेकमेंड कि आपना शेरिंग सिस्टम में रह लें आप 2-4 दोस साथ में मिलके फ्लैट लेलें तो जमानली जे 10,000 रुपे का है बड़ी सी टीम है और अकेले आपने घर ले लिया तो आपको वो महंगा पड़ जाएगा इसलिए शेरिंग में चले जाएं पीजी में भी जा सकते हैं लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं जो पीजी को जादा प्रेफर नहीं करते हैं क्योंकि पीजी में आपके पड़ोसी करते हैं एक पॉर्टेंट चीज़ की जो कि होती है शॉपिंग यदि महिला है इस वीडियो को देखें इवन पुरश्बूरी शॉपिंग में इंटरस्ट होते हैं तो दो तरह की शॉपिंग के मैं आपको टिप्स देता हूं एक तो मैं ऑनलाइन के बाते हैं पहले हम आफ भोपाल स्पेसिफिक बात कर लेते हैं भोपाल के तीन-चार मार्केट बताता हूं जहां पे आप जाके सस्ती सुन्दर चाहे आपको हैंड मेट क्राफ्ट खरीदना है चाहे आपने कपड़े खरीदना है चाहे आपने और भी कोई शॉपिंग करना है कुछ चार-पाँच मार्किन पताता हूं भुपाल पुराने भुपाल आप चले जाएए गलियों में थोड़ा जाना पड़ेगा लेकिन अच्छी सस्ती सस्ती यूनीक चीज़ें आपको महां पर मिल जाएंगी तो एक है आपका चौक चले जाएए वहां पर आपको डेर सारी जाओ भुपाली ड्रेस भुपाली पोशाकें और भुपाल का हैंडमेट क्राफ्ट जो है वह भी बहुत ज्यादा फेमास है तो यदि आपको शॉपिंग करनी है तो आप महां जा सकते हैं लेकिन ये तो मैंने बताया कि सस्ती और कम और कॉस्ट एफेक्टिव तरीके से शॉपिंग आप कर सकते हैं लेकिन शॉपिंग की एक जैनरिक तिक आपको देना चाहूंगा वो टिप यह है कि आपने कभी भी शॉपिंग करने जाना है चाहिए आप किसी भी सिटी में रहते हैं इंपॉर्टेंट है कि आप कभी भी बिना शॉपिंग लिस्ट के शॉपिंग करने ना जावें नहीं तो क्या होता है हम गए भही मार्केट में आ रहे अच्छा यह भी सस्ता लग रहा है यह भी ले लेते हैं अच्छो यहां पर तो 50% की सेल चल रही है यह भी ले लेते है कि हर चीज हमें किसी भी मार्केट में जाकर यूस्फल लगने लगती है कि यह भी खरीद लें यहां पर तोड़ों 60% का डिसकाउंट चल रहा है यह सब मार्केटिंग ट्रैप्स हैं यानि कि आप आये थे शॉपिंग आपकी जरूरत के लिए करने कि जरूरत का कुछ सामान लेना है लेकिन आप गए हैं वापस अपने शौक का या अपने वांट का सामान लेके इसमें क्या हो गया जहां आपने 2000 रुपए की शॉपिंग करनी थी कुछ लिस्ट बनाई थी या नहीं बनाई थी मनमें सोचा था कि 2000 रुपर का सामान लेके मैं आऊंगी य आऊंगा और आप बदले में चार या पांच या नski चाहिए जाहे बड़े मॉल में चले जाए चाहे आप छोटे किसी सपेस में चले जाए जाहे लोकल-मार्के में चले जाएं स्ट्रीट शॉपिंग के लिए चले जाएं एक शॉपिंग लिस्ट जरूर लेकी जाएं ताकि शॉपिंग लिष्ट के मुताबिक यह दिया शॉपिंग करेंगे तो आप focused हो के सिर्फ वही सामान purchase करेंगे जिसकी आपको actual में जरूरत है और यहाँ पर यह बहुत important चीज़ है साथ ही अगर मैं आप shopping किराने वगरा की shopping कर रहे हैं मेरी आपको यह राय होगी बड़ी बड़ी चीज़ें खरीदें अगर आप अचार खरीदें तो अगर आप 100 ग्राम का चार का छोटा पैकट खरीदेंगे या फिर आधा किलो का खरीदेंगे तो उसमें फरक होता है प्राइसिंग में भी फरक होगा और जितनी ज़्यादा बड़ी चीज़ें आप खरीदेंगे चाहे आटा डाल यहूं की ही बात कर लें शकर की बात कर लें तो बड़े पैकेट्स में क्या होता है आपको डिसकाउंट मिल जाते हैं आपको बचत भी मिल जाती है और अफकोर्स उसके एकस्पाइरी डेट्स वगरा को मद्दे नजर रखके आप खरीदारी करें तो यह आपके लिए बेनेफिशल होगा यहां पर पैसे बचा सकते हैं अब करते हैं थोड़ी सी ऑनलाइन शॉपिंग के बारे बात क्या होता है जैसे मैंने मोबाइल उठाया मैंने ऑनलाइन शॉपिंग करने की सोची तो जो कुकीज वगेरा में हमारी इंफरमेशन स्टोर करता है आप आपकी आईडी से ही आपका गूगल वगेरा वो सब चलाते हो आपका फोटो दिखता है साइड में तो ये बड़ा स्मार्ट सिस्टम ये ट्रैक कर लेता है कि मैं बार-बार फ्लाइट्स चेक कर रहा हूँ मैं बार-बार कोई एक प्रकार की शॉपिंग करना चाहता हूँ तो ये फिर क्या होता है उस से रिलेटेड चीज़ें आपको ज़्यादा बेजने लगता है और उसमें प्राइजिंग में भी फ्लक्चुएशन आ जाता है यानि कि ये सिस्टम समझ जाता है कि इस बंदे को इस प्रकार की चीज़ें की खरीबने का शौक है और वो आपकी इस आदत का फाइदा उठा लेते हैं और आपको फिर प्राइजिंग हाई करके कोई चीज़ें ऑनलाइन बेच देते हैं जितना हो सके आप अगर ऑनलाइन शौपिंग करेंगे खास वर से मुबाइल से नहीं अगर आप लैक्टॉप या डेस्टॉप से करेंगे जाधा अच्छा होगा और इसको इनकोगनिटो मोड में अगर आप शौपिंग करेंगे तो फिर जो ये स्मार्ट सा सिस्टम है ये आपको हर बार एज न्यू यूजर देखेगा और न्यू यूजर को बार बार बुना ले के लिए जो नए वाले जो डिसकाउंट्स और उफर्स होते हैं वो आपक पर आपकी सालरी है से फर एक्जामबल थर्टी थाउजन अ मन्त तीस हजार रुपए महिना आप कमा रहे हैं तो आप इसका हमेशा एक ना एक सिस्टम बना के चलें 50 प्रतिशत वाला 30 प्रतिशत वाला और 20 पचास प्रतिशत जैसे 50 प्रतिशत जो है मान लिए 30,000 वगएरा वगएरा में 10-12,000 रुपए आपने खर्चा कर दिये मान लिए ठीक 15 तक इस फिगर को हम ले सकते हैं फिर एक 30 प्रतिशत का कोटा आप रखिये जिसमें आपने अगर आपके उपर फैमिली रिस्पॉंसिबिलिटी है तो आप जरूर अपनी फैमिली को पैसे करेगा तो 20-25 प्रतिशत अगर आप महां खर्चा करना चाहें नया मुबाइल लेना है तो आप महां पर भी खर्चा कर सकते हैं और 20-30 प्रतिशत आई वोड़ स्ट्रॉंगली रेकमेंड कि आप कहीं इन्वेस्ट करें आप सेविंग्स करें विकर सेविंग्स करना फ्रीड के साथ साथ में आप से कहना चाहूंगा कि आप 20-30 प्रतिशत पैसा बचाएं ताकि वह आपको भुष्य में कोई अगर उच नीश होती है या आपको कोई एमजन्सी वक्त आता है तो आपको यह पैसे भी काम आएंगे ओवरॉल भुपाल बहुत हुपसूरत चती है अगर महां जा रहा हैं महां रहने वाले हैं तो बहुत सुकून आपको मिलने वाला है भाग दोड़ वाला कल्चर वहां बिल्कुल भी नहीं है आप डेफिनेटली भुपाल को बहुत इंज्जॉय करने वाले मद्द पुदेश की राज़तानी है कुछ दिन तो गुजारिये भु सेख्यार कर लेए अपने आपको आश्वस्त करने इस बात से कि मेरे पास my इनफ यह अपकर इमजाद को दीजिề उजाजत इयूट वीडियो तो आपको क्या करना है आपने इस यूट्यव कानल को सब्सक्राइब करना है मुछ से बात करनी है तो आप मेरे भी Instagram and Facebook ID हैं पर flash कर जाएंगे आप मुझसे बात कर सकते हैं जल्दी मिलता हूँ किसी अन्य amazing interesting YouTube वीडियो में कुछ नई जामकारी के साथ में धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया